मंगलौर में युवाओं को प्रतिभावान बनाने के लिए उत्तराखंड सरकार द्वारा जनहितैषी योजनाएँ चलाई जा रही है। वहीं इन तमाम योजनाओं के तहत युवा कल्याण और प्रांतीय रक्षक दल द्वारा ब्लॉक स्तरीय युवा महोत्सव का आयोजन किया गया। इस आयोजन का उद्देश्य प्रदेश के युवाओं की प्रतिभाओं का चयन कर उन्हें प्रशिक्षण उपलब्ध करवा कर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए तैयार करना है। इस दौरान क्षेत्रीय युवा कल्याण और प्रांतीय रक्षक दल के अधिकारी मुकेश भट्ट ने बताया कि उत्तराखंड सरकार द्वारा यूथ फेस्टिवल के नाम से एक अहम कार्य किया जा रहा है, जिसमें भारत और उत्तराखंड की विलुप्त होती संस्कृति को उभारने के लिए समय समय पर यह कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। मंगलौर से राहुल सैनी की रिपोर्ट।
ये युवा महोत्सव का उद्देश्य ये है कि ये मुख्यमंत्री जी द्वारा, ये सरकार द्वारा ये सांस्कृतिक प्रोग्रामों को ज़मीन से बच्चों को स्वावलंबी बनाना है और उसको, उसकी जो स्वावलंबी बना के उनको निखारना है मतलब उनकी प्रतिभा को आगे बढ़ाने के लिए ये प्रयास चल रहा है। इस तरीके से हर ब्लॉकों में ये प्रतियोगिता चलाई, कराई जा रही है। इसका उद्देश्य ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसमें प्रतिभाग करें। जैसे आज हम नारसन में, विकासखंड नारसन में इस प्रतियोगिता को करा रहे हैं, ऐसे अब हमारे ज़िले में 18 तारीख को इसकी प्रतियोगिता है।